नमस्कार, वन इंडिया में आपका स्वागत है। मेरा नाम अविनाश है। Kangana Ranaut बेबाक अंदाज के लिए जानी जाती है। Twitter पर हमेशा एक्टिव रहती हैं और हर मुद्दों पर Kangana Ranaut राय रखती है, चाहे वो राजनीति हो, फिल्म हो, सामाजिक मुद्दे हो या फिर धार्मिक मुद्दे हो या फिर कुछ और। हर चीज़ों का ज्ञान Kangana Ranaut को है और इन दिनों अपने घर यानी कि हिमाचल में बैठकर छुट्टियां बिता रही हैं। साथ ही देश और दुनिया की तमाम खबरों पर ट्वीट करती हैं। इस बार Kangana Ranaut ने किसी कांग्रेसी नेता या फिर कम्युनिस्ट लोगों पर निशाना नहीं साधा है, बल्कि इस बार तो बांग्लादेश के ऑलराउंडर शाकिब अल हसन को Kangana Ranaut ने अपनी चपेट में लिया है। Kangana Ranaut ने ट्वीट करते हुए लिखा है, क्यों डरते हो इतना मंदिरों से, कोई तो वजह होगी, यूं ही कोई इतना नहीं घबराता। हम तो सारी उम्र मस्जिद में बिता दे, फिर भी Ram नाम कोई दिल से नहीं निकाल सकता। खुद की इबादत पर भरोसा नहीं या अपने ही हिंदू अतीत तुम्हें मंदिरों से आकर्षित करता है, पूछो खुद से। अब आपको बताते हैं कि आखिर Kangana Ranaut ने ऐसा ट्वीट क्यों किया है। दरअसल पिछले गुरुवार को शाकिब अल हसन बेलघाट एरिया में काली पूजा के लिए गए थे। वो अपनी आराध्य देवी के सामने पूजा करके प्लेन से शुक्रवार को बांग्लादेश लौट गए थे। उनके इस तरह काली पूजा करने पर एक शख्स ने उन्हें फेसबुक लाइव पर जान से मारने की धमकी दे डाली। भारत में एक हिंदू देवी की पूजा में शामिल होने के बाद मुस्लिम बहुसंख्यक देश बांग्लादेश में शाकिब अल हसन को सोशल मीडिया पर काफी विरोध का सामना करना पड़ रहा है। इस पर बांग्लादेश में इस्लामी प्रचारकों का कहना है कि लोगों को अन्य धर्मों के समारोह और आयोजनों में शामिल नहीं होना चाहिए। शाकिब के माफी मांगने के बाद Kangana Ranaut ने ट्वीट कर इस मामले पर अपनी राय दी है। आपको बता दें, शाकिब अल हसन ने एक ऑनलाइन फोरम पर कहा, मैं उस कार्यक्रम में स्टेज पर मुश्किल से दो मिनट के लिए था। लोग इस बारे में बात कर रहे हैं और समझ रहे हैं कि मैंने इसका उद्घाटन किया था। शाकिब अल हसन आगे कहते हैं, मैंने ऐसा नहीं किया और एक जागरूक मुस्लिम होने के नाते मैं ऐसा नहीं करूंगा, लेकिन शायद मुझे वहां नहीं जाना चाहिए था। मैं इसके लिए माफ़ी चाहता हूं और सभी से माफ़ी मांगता हूं। इस खबर में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।